कि अलो गाइज आएम जुबहर कान फ्रमजी टेक एपिल सिल्वेशन एंट्रेडिंग सेंटर मुझलता आज हमें सिक्सीन गुरुमेस का से प्यू रसीव हो है जो कि इस को निशन में है जिसकी स्केंड डैमेज है आज मैं इसको रिपेर करता हूं और आपके सामने इसका रिजल्ट चेक कराता हूं एक्चली हमारे पास डेली ऐसे केसे आते हैं जो के सीप्यू रिलेटेड ही होते हैं हमारे नसीब में ऐसा कोई फोन नहीं होता जो के फ्रेश पिनिशन में हमें मिलता है अलड़ी उनके उपर काम किया होता है तो आज भी ऐसा ही केस रसीव हूँ है 16 Pro Max है जिसके CPU की skin damage की हुई है आज मैं इसको repair करता हूँ और आपके सामने result चेक कराता हूँ हमारा next batch 20 October को start हो रहा है जो के master level का batch है इस batch में वो student join कर सकते हैं जो आलड़ी काम कर रहे हैं fresher student इस batch में allow नहीं है जो आलड़ी Android का काम कर रहे हैं या iPhone का का काम कर रहे हैं अपने hand skill को improve करना चाहते हैं सिक्मेटिक्स को complete read नहीं कर पाते तो हम इस batch में आपको step by step easy way में problem को diagnose करना समझाएंगे with block diagram with sigmatics एक-एक line के बारे में हम discuss करेंगे एक-एक signal के बारे में आपको detail के साथ में समझाऊंगा live practical करके आपको दिखाऊंगा board swapping में आपको जो problems face करनी पाड़ रही हैं उसके बारे में हम बात करेंगे कुछ मैं अपने secrets अपने student के साथ share करूँगा कि किस method से आप processor को save कर सकते हैं कि कौन से temperature आपने use करना है और किस method से CPU को remove करना है और किस temperature पे आपने processor के pad clean करने हैं अगर कोई track damage हो जाती हैं तो किस method से आपने track को repair करने हैं जो के हमारे master level की training में यह सारी चीज़ी होंगी बटा आप सभी के लिए मैं good news देता हूं हमारे पास daily basis पे messages आते हैं calls आती हैं कि सर आप बिल्कुल zero level से जो batch है वो कब start कर रहे हैं तो आप सभी के लिए good news है हमारे जो batch होगा वो next month start होगा जूँ है हमारा यह master level का batch close होगा मैं announcement कर दूँगा हमारा fresher student के लिए जो batch होगा वो three month का होता है बट जो master level का batch है वो हमारा one month का होता है हमारा next batch fresher student join कर सकते हैं अगर आप भी अपने आपको अपग्रेड करना चाहते हैं तो हमारे पास इस batch में limited seats available है मेरे साथ हमेशन यह issue रहा है कि जब भी मैं new batch की announcement करता हूँ student already waiting में होते हैं फोरण से अपनी seats confirm कर लेते हैं कुछ students ऐसे होते हैं जो के calls करते हैं या messages करते हैं कि सर हम next batch join करेंगे बट अपनी seat confirm नहीं करते बट जो ही batch start होता है तो फोरण मुझे calls messages आते हैं कि सर हमने batch के लिए आपको confirm किया था अलागि अपनी seat confirm नहीं करते तो उस टेम मैं उन student से माज़र चाहता हूँ क्योंकि already मेरे पास seat फुल हो चुकी होती हैं मैं ज्यादा student को इसी वज़ा से allow नहीं करता हूँ क्योंकि मैंने student का output भी देखना होता है अगर आपने next batch join करना भी होता है तो काई लिए मुझे अपनी seats confirm कर लिया करें ताके मैं किसी और को seat न दे सकूँ जब आप अपनी seat confirm करते हैं तो मुझे पता होता है कि मेरा student आएगा तो उसके लिए मैंने space रखनी होती है तो काई लिए इस चीज का ख्यार रखा करें जो ही batch start होता है नया तो मुझे calls, pre-calls message पर message आना start हो जाते हैं कि सारा हम batch join करना चाहते हैं तो उस ते मेरे पास seats available नहीं होती तो इसलिए मैं माज़रत करता हूँ कि seats मेरे पास जीतनी होंगी मैं उतने ही student allow करूँगा और नहीं ज्यादा student रखूँगा जो कि master level बाज स्टूडेंट होती है उनको तो मेरे पास just limited seat होती है उससे ज्यादा मैं बिल्कुल भी allow नहीं करता हूँ करता हूँ करता हूँ झाल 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 झाल